बिना दही, बिना सोड़ा, बिना बेकिंग पाउडर की फुले फुले गुप पारे जैसे सूपर सॉफ्ट नान आप भी घर पर बना सकते हैं इसे के साथ बनाएंगे काजु मखाने की टेस्टी सबजी जो बनेगी सीधे प्रेशर कुकर में लेकिन स्वाद आप भुलाई नहीं भूलेंगे तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है एक कुकर इसमें हमें दो टमाटर डाले हैं जिसे मैंने हाफ कट किया है दो हरी मिर्च, दो छोटी प्यास और कुछ साबुत मसाले तो मैंने यहाँ पर दो इलाईची, एक छोटा टुकड़ा दालचिनी, तीन लॉंग और साथ से आठ काली मिर्चली है इसमें हम आदा कप मखाना और वनफोट कप टुकड़ा काजू डालेंगी तो आज हम सीधा प्रेशर कुकर में ही काजू मखानी की सबजी बनाएंगे जो सबसे आसान और टेस्टी बनेगी इसमें पानी डाल कर इसका ढखन लगाना है और इसे हम दो से तीन से ट्याने तक पकने देंगी तब तक मैं आपको एक ऐसे ट्रेक शेयर करूँगी जो आपने पहले कभी नहीं देखी तो यहाँ पर मैंने एक कप दूद लिया है इसमें वन टेबल एस्पून विनेगर या निम्बुका रस डाल लिए जी तो दोस्तो जिने दही खाना पसंद नहीं है जिनके गर में दही नहीं है या फिर जिने दही से अलर्जी है वो इस ट्रिक को इस्तिमाल करकी अपनी कई सारे रेसिपीज बना सकते ही तो विनेगर या निम्बुका रस डाल कर आप इसे पाँच मिनट कले रखेंगे ना दोस्तो तो ये बिल्कुल तही की तरह हो जाएगा और इस दूद को आप बहुत सारे ग्रेवीज में केक में, कुल्चे में, नान में डाल सकते ही और अपनी रेसिपी तैयार कर सकते ही तो ये एक बहुत अच्छी ट्रिक है अब हमने दो कप मैदा, आदा चमत शक्कर वन टेबल इस्पून मिल्क पाउडर, हाफ टीस्पून नमक डाल कर इसे मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल इस्पून ओईल आपको सरसो तेल नहीं डालना है साथी जो दूद हमने रखा था ना पांच मिनिट के लिए उसका टेक्स्चर देखें, बिल्कुल दही की तरह हो चुका है तो ये एक तरीके का इंस्टेंट दही हो गया है अगर आपके घर में दही नहीं है, आप रेसिपी बना नहीं सक रहे हैं और इसे एक्टिवेट करने के लिए मैंने एक सेशे इनो लिया है तो कि आज हम ना तो बेकिंग पॉडर इस्तेमाल करेंगे ना ही बेकिंग सोडा इसे अच्छे से मिक्स करके तुरंट आपको आटा लगाना है और सबसे अच्छे बात ये होती है कि इनो से बहुत जल्दी नान बन जाते हैं आटा बहुत जल्दी फर्मेंट होता है आप इसे तरह पांच मिनट रखके भी फटा फटा और इंस्टेंट नान बना सकते हैं जो बहुत सॉफ्ट बनते हैं तो आप देखिए दोस्तो हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हातों से हम इसे नीट करेंगे और यहाँ पर आपको अच्छे से 8-10 बार पटकना है अगर आपको घुसा आ रहा है तो सारा घुसा इस आटे पर निकाल दीजिए जिससे आपका आटा बहुत अच्छे से नीड होगा और इससे आपकी कुल्चे काफ़े फिलिफले बनेगी तो यह देखिए दोस्तो आटा लगा लिया है अब इसे हम ढखकर रखेंगे चुब तक यह रेस्ट करेगा हम सबजी बना लेते ही तो दोस्तो चले अब हम कुकर को देख लेते ही तो सारा प्रेशर अब डाउन हो चुका है और यह देखिए जो प्यास, टमाटर, काजू, मकाने थे वो सब अच्छे से पक चुके ही अब टमाटर के छिलके निकाल लेने ही और यह सारी चीजे आपको डालना है चले अब जो पेस्ट है वो बन चुकी है और अब हम सबजी की बागी की तयारी करेंगी तो कड़ाई में मैंने लिया है थोड़ा सदे सीखी इसमें हाफ कप आपको काजू डालना है और इस पे अच्छे मार्क्स आने तक आपको इसे भुनना है जैसे इसमें मार्क्स लगने लगे हमें इसे निकाल लेना है इसे इसका क्रेंच बढ़ जाएगा और बहुत ही जाइकेदार सबजी बनेगी चले दोस्तों अब काजू हमने निकाल लिये हैं अब इसी सेम कड़ाई में हमें डालना है फिर से थोड़ा सा घी और एक कप मैंने लिये हैं मखाने मखानों को भी हमें थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है ताकि इसका भी स्वाद बढ़ जाए अच्छे से रोस्ट करने के बाद इसे भी निकाल लेंगे और अब फिर से कड़ाई में हमें लेना है तेल तो यहाँ पर मैंने तेल और थोड़ा सा देशी घी भी डाला है आप घी को स्केप भी कर सकती ही इसमें डालेंगे आधा चम मजीरा साथे मैंने सूखे मसाले में लिया है लालमेच पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और वन टेबल इस्पून लसर नदरक का पेस्ट इसे हमें अच्छे से भून लेना है तो इसे अच्छे से भूनने के लिए आपको थोड़ा सा पानी ज़रू डालना है वरना ड्राइ मसाले जल जाते है अच्छे से भून लेने के बाद जैसे ये थोड़ा सा पक जाए हमें इसमें तयार कीवी पेस्ट डाल देना है जो हमने अभी बनाई है साथ ही थोड़ा सा पानी भी डालेंगे क्योंकि जार में काफी पेस्ट है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी तो ये रेसिपी बहुत टेस्टी बनती है जल्दी भी बनती है और इसमें हम अधा कब दूट डाला है क्योंकि आज की रेसिपी में हम क्रीम का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसे ढग कर पांच मिनिट के लिए पकाएंगे जैसे हमने इसे पकाया देखे जो ऑईल है वो थोड़ा-थोड़ा सिप्रेट होने लगा है अब इसमें यह काजू डालेंगे और साथ मैंने इसमें तीन हरी मिर्च डाली है स्वाद नुसार नमक डालेंगे और थोड़ासा गरम मसाला डालेंगी अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से ढखकर पांच मिनिट के लिए पकाएंगी क्योंकि काजू को हलका सॉफ्ट हो तो जैसे मैंने पांच मिनट के लिए इसे रखा ना आप देख सकते ही सब्जी का टेक्स्चर कितना चेंच हो चुका है और इतनी क्रीमी और मज़ेदार सब्जी तो आपने आस तक कभी खाई भी नहीं होगी अब इसमें डालेंगे हम यह रोस्टेट मखाना और थोड़ा स आजाए तो पांच मिनट के बाद जैसी आप हम चेक करेंगे तो सब्जी बन कर तयार हो चुकी है तो यह सब्जी मेरे घर में जो गेस्ट आये थे ना उन्होंने इतनी जादा तारीफ की थी तो मैं आपको रिकमेंड करती हूं कि आप यह रेसिपी ज़रूर एक बार ट्रा नाली है अब इसके ऊपर हमने फिर से यह थोड़े से फ्राइ की वे काजू और हरे धनिया से हम इसे गानिश करेंगे और अब हम नान बनाते हैं तो आटे ने रेस्ट कर लिया है दोस्तों आप देख सकते हैं कितने अच्छे से यह फर्मेंट हो चुका है अब इसमें से पे अच्छे से इसे इस तरह किसे तेल और आटा लगाकर पैक करना है और इसे बेलना है तो आपको यह नान जादा मोटी नहीं बनाने हैं दोस्तों वरना अंदर से यह कच्छे रह जाएंगे तो इस बात का बिलकुल धियान रखिए तो यहां पर देखिए हलका सूखा मैदा म और इसे अब हम बेल रहे हैं अच्छे से बेल लेने के बाद इसके उपर हलका पानी लगाना है और थोड़ी सी हरी धनिया और थोड़ी से कलॉंज ही लगाकर हमें इसे चिपकाना है और फिर हम इसे तवे पर डालेंगे तो गर्मा गर्म तवे पर डाल कर हमें इसे अलटते गुपारे की तरह यह नान फुल जाएगा और इससे देखकर आपको विश्वास भी नहीं होगा तो ऐसे फुले फुले नान बहुत आसानी से आप भी घर पर बना सकते हैं बिना दही बिना पेकिंग पॉडर और बिना सोडे की तो है ना बहुत ही आसान रेसिपी तो यह हो ग अज़ै आसे दो आइए और अपने महमानों को अपने घर वालों को खुछ कीज़ी आज की रेसिपी आपको बहुत पसंद ही होगी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को करना ना भूलेगा